उत्तराखंड के दौरे पर आ रहे हैं आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal. और वहीं आपको बता दें, बेरोजगारी के मुद्दे पर प्रहार करेंगे और रविवार को उनका कुमाऊं क्षेत्र का पहला दौरा भी है और इससे पहले वो दो बार देहरादून आ चुके हैं और युवाओं को साधने के लिए रोजगार के मुद्दे पर नया ऐलान कर सकते हैं। और वहीं आपको बता दें, केजरीवाल के दौरे को लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं में काफी जोश है और बीते दो महीने में देहरादून का दो बार केजरीवाल दौरा कर चुके हैं और उनका तीसरा दौरा रविवार को कुमाऊं का है। और Haldwani में तिरंगा यात्रा में शामिल होने के बाद केजरीवाल बेरोजगारी के मुद्दे पर प्रहार करेंगे और साथ ही रोजगार को लेकर नया ऐलान कर उत्तराखंड का सियासी माहौल गर्मा सकते हैं। और वहीं उत्तराखंड में रोजगार भी एक बड़ा मुद्दा है और इसे देखते हुए 2022 के चुनाव के लिए केजरीवाल युवाओं को साधने में पीछे नहीं रहेंगे। और इससे पहले उन्होंने देहरादून दौरे पर हर परिवार को मुफ्त बिजली देने का ऐलान कर बीजेपी और कांग्रेस को सियासी झटका दिया था। और वहीं पिछले महीने उन्होंने उत्तराखंड को आध्यात्मिक राजधानी बनाने के साथ कर्नल अजय कोटियाल को मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित किया था। वहीं देश की न्याय व्यवस्था को लेकर सीजीआई एनवी रमना का बड़ा बयान सामने आया और वहीं न्याय व्यवस्था में इंसाफ मिलने में देरी को लेकर लगातार सवाल उठाते रहे हैं और लेकिन अब मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एनवी रमना ने हमारी न्याय प्रणाली में दूसरी खामी की ओर ध्यान खींचने की कोशिश की है। और वहीं उनके मुताबिक हमारी न्याय व्यवस्था अंग्रेजों के दौर की है और इसका भारतीयकरण करने की जरूरत है और आम लोगों की इससे परेशानियों को समझते हुए chief justice of India justice N V Ramana ने हमारी न्यायिक व्यवस्था के भारतीयकरण करने पर जोर दिया है। बेंगलुरु में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि देश में अभी भी गुलामी के दौर की न्याय व्यवस्था कायम है और यह हमारे लोगों के लिए ठीक नहीं है। और वहीं जस्टिस एनवी रमना ने कहा कि हमारी न्याय व्यवस्था में आम लोगों को इंसाफ पाने में कई अड़चनें आती हैं और हमारी अदालतों की कार्यप्रणाली भारत की जटिलता के साथ मेल नहीं खाती और मौजूदा व्यवस्था औपनिवेशिक काल की है और ये हमारे लोगों के लिए सही नहीं है और हमें हमारी न्याय व्यवस्था के भारतीयकरण करने की ज़रूरत है और ज़रूरत है कि हम समाज की वास्तविकता को स्वीकार करें और न्याय व्यवस्था को स्थानीय ज़रूरतों के हिसाब से ढालें। और वहीं सीजीआई रमना ने अपनी चर्चा में गांव के एक परिवार का जिक्र करते हुए कहा कि ग्रामीण इलाकों के लोग अंग्रेजी में होने वाली कानूनी कार्रवाई को नहीं समझ पाते और ऐसे में उन्हें ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं। और उन्होंने कहा कि गांव का कोई परिवार अपना झगड़ा सुलझाने के लिए कोर्ट में आता है तो वहां तालमेल नहीं बिठा पाता, वो कोर्ट की दलीलें नहीं समझ पाते और जो ज़्यादातर अंग्रेजी में होती हैं और कोर्ट की कार्रवाई इतनी जटिल होती है कि कभी-कभी लोग गलत मतलब समझ लेते हैं और उन्हें कोर्ट की कार्रवाई समझने के लिए ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं। पूर्व उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत उत्तराखंड में परिवर्तन के लिए हरिद्वार में पार्टी के दूसरे चरण की यात्रा का आगाज करने की तैयारी में थे, लेकिन पंजाब कांग्रेस की गुटबंदी ने ऐसा पेच फंसाया कि रावत को हरिद्वार के बजाय चंडीगढ़ का रास्ता पकड़ना पड़ा। उत्तराखंड में सत्ता परिवर्तन के लिए यात्रा के जरिए वातावरण बनाने की कोशिशों में जुटी कांग्रेस के लिए पंजाब से खबर आई कि वहां परिवर्तन हो गया और मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की कुर्सी खिसक गई। और वहीं पंजाब कांग्रेस के प्रभारी हरीश रावत अब नए नेतृत्व की मातापच्ची से जूझ रहे हैं। और वहीं उत्तराखंड में सत्ता में वापसी के लिए जद्दोजहद कर रही कांग्रेस ने राज्य में परिवर्तन यात्रा का शुरू की है और इसमें वो राज्य की जनता से सत्ता परिवर्तन की अपील कर रहे हैं। और यात्रा का दूसरा चरण हरिद्वार से शुरू हो चुका है, लेकिन दूसरे चरण की यात्रा के पहले दिन ही हरिद्वार में खास प्रभुत्व रखने वाले पूर्व सीएम और चुनाव संचालन समिति के अध्यक्ष हरीश रावत पंजाब में उपजे सियासी संकट के कारण इस यात्रा में शामिल नहीं हो पाए। और पूर्व सीएम हरीश रावत को भले ही पंजाब कांग्रेस प्रभारी की जिम्मेदारी मिली है, लेकिन उनका दिल उत्तराखंड के लिए ही धड़कता है और यही वजह है कि वो पिछले दिनों पंजाब का प्रभार छोड़ने की बात कह चुके हैं और अपने इस निर्णय से उन्होंने पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी को भी अवगत करा दिया था, लेकिन उन्हें पंजाब का मसला सुलझाने तक पद पर बने रहने के निर्देश मिले हैं।